हेलो स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम करेंगे थ्योरम्स। तो फर्स्ट थ्योरम है हमारे पास Thales Theorem, इसको हम बोलते हैं बेसिक Proportionality Theorem, शॉर्टकट में B.P.T। तो थ्योरम का एम क्या था हमारे पास? If a line is drawn parallel to one side of a triangle to intersect the other two sides in distinct points, the other two sides are divided in the same ratio. तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, फिगर ड्रॉ करेंगे। एक ट्राइंगल है हमारे पास, एक ट्रायंगल बना ली हमने ए बी सी, ये ट्रायंगल आ गई। अब बी सी के पैरेलल एक लाइन थी हमारे पास डी ई, ये एक लाइन आ गई। अब हम क्या करेंगे, परपेंडिकुलर लेंगे। सबसे पहले हम बी ई इसको मीट करेंगे, ये चीज हमने मीट कर दी, डायगोनल बी ई को मीट किया। अब डी सी को मीट करेंगे, ये चीज मीट कर दी। उसके बाद हम ए ई पर एक परपेंडिकुलर लेंगे और डी ए पर एक परपेंडिकुलर लेंगे। सपोज करो मैंने ए ई पर एक परपेंडिकुलर ले लिया जी, और ए डी पर एक परपेंडिकुलर ले लिया, ऐसे एक लाइन एफ। अब ए बी सी हमारे पास एक ट्रायंगल है, डी ई पैरेलल है हमारे पास बी सी के, ठीक है, और ए डी पर परपेंडिकुलर है हमारे पास ई एफ, और ए ई पर परपेंडिकुलर है हमारे पास डी जी। तो सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, जब भी हमारे पास प्रूफ के लिए कोई चीज आती है तो हम लिखते हैं गिवन क्या है हमारे पास। सबसे पहले लिखेंगे गिवन। तो गिवन क्या था, a triangle A B C in which, एक ट्रायंगल है हमारे पास ए बी सी और इसमें D E is drawn, is drawn parallel to side B C. एक ट्रायंगल है हमारे पास और इसमें डी ई पैरेलल है हमारे पास बी सी। अब डी ई पैरेलल है हमारे पास, पैरेलल का निशान होता है ये, पैरेलल है हमारे पास बी सी, ये चीज आ गई। उसके बाद हम लिखेंगे टू प्रूव। प्रूव क्या करना था इस थ्योरम में, हमने प्रूव करना था A D upon D B is equal to A E upon E C. A D upon D B is equal to A E upon E C, ये हमने प्रूव करना था। उसके बाद हम देखेंगे कंस्ट्रक्शन। कंस्ट्रक्शन में क्या किया हमने, कंस्ट्रक्शन में हमने ज्वाइन किया लाइंस को, बी ई को ज्वाइन किया, डी सी को ज्वाइन किया। तो लिखेंगे let us, let us join B E and C D, ये चीज हमने इसको ज्वाइन किया। उसके बाद क्या किया हमने, परपेंडिकुलर लिया। परपेंडिकुलर किसके ऊपर था, ई एफ परपेंडिकुलर है हमारे पास ए डी, तो हम लिखेंगे ई एफ परपेंडिकुलर लिया हमने, ई एफ परपेंडिकुलर लिया ए बी पर, एंड दूसरी लाइन कौन सी थी, ए ई पर परपेंडिकुलर, ए ई पर परपेंडिकुलर लिया जी डी, या डी जी भी लिख सकते हो। डी जी परपेंडिकुलर लिया हमने इस ए सी पर, इस वाली लाइन पर ये वाली चीज परपेंडिकुलर होगी हमारे पास। अब हम करेंगे प्रूफ। आप यहाँ पर प्रूफ भी लिख सकते हो, सॉल्यूशन भी लिख सकते हो, एक ही बात है। तो कंसीडर हमारे पास ट्रायंगल बनी, ट्रायंगल कौन सी थी, एक ए डी ई, ये वाले ट्रायंगल लेंगे हम, ए डी ई ये वाले ट्रायंगल, ठीक है, और दूसरे ट्रायंगल हम लेंगे डी बी ई, ये वाले ट्रायंगल डी बी ई, ये वाली। तो consider triangles, triangles A D E and triangle D B E. अब सबसे पहले हम देखते हैं एरिया, तो एरिया निकालेंगे, area of triangle A D E. तो ट्रायंगल का एरिया कैसे निकालते थे हम, half into base into height. तो हमारे पास एरिया, एरिया को आपकी बुक में ए आर भी लिखा होगा, एक ही बात है, एरिया कंप्लीट लिख लो या ए आर शॉर्टकट में भी लिख सकते हो। Area of triangle A D E कितना आ जाएगा हमारे पास, हाफ इंटू बेस। बेस कितना था हमारे, बेस कितना है हमारे पास ए डी ई, ये ट्रायंगल थी, तो बेस आएगा हमारे पास ए डी, तो बेस हम लिखेंगे A D into height. Height क्या होगी हमारे पास, ई एफ, तो ये वाला हमारे पास क्या होगा, बे, अ, हाइट, ठीक है, ई एफ हमारे पास हाइट आ गया। अब नेक्स्ट सेम इसी तरह ये वाले ट्रायंगल लेंगे हम डी बी ई, तो क्या लिखेंगे, area in triangle B D, B D E, इसका एरिया फॉर्मूला क्या होगा, half into base into height, तो हाफ इंटू बेस। अब बी डी ई, तो बेस क्या आएगा हमारे पास, D B into height. Height क्या लेंगे हम, ई एफ, यही हाइट लेंगे। क्यों लेंगे, क्योंकि हमें E A E upon E C ऐसा हमें प्रूव करना था, तो ये आएगा हमारे पास ई एफ, ठीक है। अब क्या करेंगे, therefore area triangle A D E upon area triangle B D E upon में कर देंगे तो कितना एरिया था इसका? Half into A D into E F upon में आएगा half into D B into E F. अब देखो हाफ के साथ हाफ कैंसिल हो गया, ई एफ से ई एफ कैंसिल हो गया, रिमेनिंग पोर्शन हमारे पास रहा A D upon D B. Area triangle A D E upon area triangle B D E कितना आया हमारे पास? A D upon D B. तो इसको हम लिख लेंगे equation number one. Same next triangle लेंगे हम, तो similarly similar by consider considering triangle A D E. अब हम करेंगे A D E and triangle C D E, ये वाले ट्रायंगल लेंगे अब। तो ट्रायंगल सी डी ई यहां पर एरिया निकालेंगे तो area of triangle A D E, A D E का ट्रायंगल क्या होगा? Half into base into height, तो हाफ इंटू बेस, बेस क्या था हमारे पास? ए ई। अब ये वाली लाइंस लेंगे हम, ए ई इंटू यहां पर परपेंडिकुलर क्या आएगा? ई एफ, ई एफ, ये चीज आ गई। नेक्स्ट हम करेंगे area of triangle C D E, triangle C D E, half into base into height, तो बेस क्या होगा हमारे पास? सी ई, ये वाला बेस होगा, C E into E F, ये चीज आ गई। और अगेन क्या करेंगे? रेसिप्रोकल सॉल्व करेंगे तो area of triangle A D E upon area of triangle C D E, तो आ जाएगा हमारे पास half into A E into E F upon half into E C into E F. अब हाफ के साथ हाफ कैंसिल हो गया, ई एफ से ई एफ कैंसिल हो गया, रिमेनिंग हमारे पास रहा ए ई अपॉन ई सी। तो इसको हम पार्ट नंबर दे देंगे टू। ये हमारे पास इक्वेशन आ गई सेकंड। अब देखो जो हमारे पास ट्रायंगल थी A D B D E, ये वाली ट्रायंगल बी डी ई, और जो सी डी ई, जो ये वाली ट्रायंगल है बी डी ई, ये ट्रायंगल और एक ये वाली ट्रायंगल सी डी ई, इन दोनों ट्रायंगल्स में हमारे पास डी ई जो था वो कॉमन था, तो ये हमारे पास बेस था, सेम आ रहा था दोनों में। तो क्या लिखेंगे? Since Two triangles B D E and triangle C D E are on the same base. Base same था, सी बी डी ई ये वाला बेस था और यहाँ पर सी डी ई ये वाला चीज, दोनों में क्या आ रही हैं? सेम। तो हम क्या देखेंगे, लिखेंगे यहाँ पर देखो जो डी ई है वो पैरेलल है बी सी के, डी ई पैरेलल था हमारे पास बी सी, तो यहाँ से हमारे पास क्या आएगा, जो एरिया होगा दोनों का वो भी क्या होगा, दोनों ट्रायंगल्स का इक्वल। ठीक है, तो लिखेंगे डी ई पैरेलल है हमारे पास बी सी, ठीक है, और एरिया, तो यहाँ पर हमारे पास area of triangle B D E equal to आएगा हमारे पास area of triangle C D E. तो क्या लिख लेंगे हम, देखो area of triangle B D E is equal to area of triangle C D E. इसको इक्वेशन नंबर थर्ड दे लो, दे दो। अब देखो इक्वेशन वन और थर्ड, यहाँ से क्या आया हमारे पास, from equation one and three we get, one और थ्री से आया हमारे पास ट्रायंगल ए डी ई, इसका एरिया ये तो सेम है हमारे पास ए डी, और ट्रायंगल बी डी ई इसकी जगह क्या आ जाएगा हमारे पास, बी डी ई था हमारे पास ट्रायंगल सी डी ई, तो हम क्या लिख सकते हैं, area of triangle A D E upon में आएगा हमारे पास area of triangle B D E की जगह हम लिखेंगे सी डी ई, तो ये कितना आ जाएगा हमारे पास A D upon D B. तो इसको हम इक्वेशन नंबर कौन सी दे देंगे, इक्वेशन नंबर फोर। अब from equation two and four we get, देखो from equation two and four, तो इक्वेशन टू हमारे पास ये थी, इक्वेशन फोर ये थी। मैं फिर से एक बार यहाँ पर लिख रही हूँ same equation, area of triangle A D E upon area of triangle C D E is equal to हमारे पास आया था ए ई अपॉन ई सी, और इक्वेशन फोर थी हमारे पास area of triangle A D E upon area of triangle C D E is equal to आया हमारे पास A D upon D B. तो देखो इन दोनों इक्वेशन का कंपैरिजन करके हमारे पास क्या आया, A E upon E C is equal to A D upon D B. और Thales Theorem का यही हमने प्रूव करना था। टर्म्स को आप इंटरचेंज करके भी लिख सकते हो। इसको मैं लिख सकती हूँ A D upon D B is equal to A E upon E C, hence proved. ठीक है, इसको Thales Theorem भी बोलते हैं और बेसिक Proportionality Theorem भी बोलते हैं। शॉर्टकट एब्रीविएशन है B.P.T.